देखिए, हमारे पास एक बड़ा विचित्र प्रश्न आया है। गाजियाबाद उत्तर प्रदेश से राघव गुप्ता जी हैं और इन्होंने लिखा हुआ है कि हमारा वर्ण वर्णसंकर है, वैदेहक हैं हम। तो अब ये पूछना ये चाहते हैं कि शास्त्रों में, महाभारत आदि ग्रंथों में ये लिखा हुआ है कि हमारे धर्मशास्त्रों में जो है चारों वर्णों के, चारों आश्रमों के धर्मों का जो उल्लेख है, परंतु ये जो वर्णसंकर लोग हैं तो हम लोगों का क्या धर्म है, कौन सी धार्मिक क्रियाएं जिनका हमारे लिए निषेध है, तथा वे कौन कौन से स्मृति शास्त्र जिनका हम अध्ययन कर सकते हैं, ये पूछना चाह रहे हैं। देखिए, सबसे पहले आप ये देखिए कि ये जो है लोग जिसको वर्णसंकर कहते हैं, वो वर्णसंकर क्या है, संकरता क्या है। तो इन शब्दों के अर्थ देखें। वर्ण तो हमारे यहाँ चार होते हैं, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। और संकर माने होता है सांकर्य, यानी मेल, मिल जाना। तो अर्थात ब्राह्मण क्षत्रिय का, क्षत्रिय वैश्य का, वैश्य शूद्र का, है ना, क्षत्रिय ब्राह्मण का, इनका किसी न किसी का ऐसे आपस में मेल हो जाए तो वो वर्णसंकर कहलाते हैं, वर्ण सांकर्य हो जाता है। तो वर्णसंकर मुख्य रूप से दो प्रकार के होते हैं, अनुलोम संकर और प्रतिलोम संकर। यहां शास्त्रों में चर्चा है। तो अनुलोम संकर क्या है कि वर जो है उच्च जाति का और कन्या निम्न जाति की, निम्न वर्ण की, तो ये जो मेल होगा तो वो अनुलोम संकर कहलाएंगे। जैसे वर्ण ब्राह्मण है और वर ब्राह्मण है और कन्या को क्षत्रिय है या वैश्य है, तो ऐसे लोग का जो संकर विवाह हो जाता है तो वर्ण संकर तो कहलाएंगे पर अनुलोम संकर कहलाएंगे। तो अन्य युगों में ये अनुमति थी ब्राह्मण को तीनों वर्णों की कन्या के साथ विवाह करने का, तो उनको वेदों में अधिकार होता था।
तो जिस वर्ण की माता होगी उससे होने वाली जो संतान होगी वो उसी वर्ण की कहलाएगी। ब्राह्मण के द्वारा क्षत्रिय में यदि कोई पुत्र उत्पन्न होता है तो वो क्षत्रिय कहलाएगा। ब्राह्मण के द्वारा द्वारा वैश्य वैश्या में या जो है जो उत्पन्न शूद्रा में भी अगर होता तो वो शूद्र ही कहलाएगा। यद्यपि शूद्रा के लिए निषेध किया गया लेकिन होता है तो वो शूद्र ही कहलाएगा। तो ये अनुलोम संकर होता था। तो अनुलोम संकरों में भी जो द्विज होते थे उनको वेदों में अधिकार होता था, उपनयन का, संस्कारों का अधिकार होता था। इसीलिए क्षत्रिय से क्षत्रिय में या क्षत्रिय से वैश्य कन्या में उत्पन्न हो अगर कोई भी बालक है तो वो क्षत्रिय में उत्पन्न क्षत्रिय, वैश्य में उत्पन्न वैश्य कहलाएगा। ये धर्म सम्राट स्वामी श्री करपात्री जी महाराज ने और भक्ति सुधा में ऐसा लिखा हुआ है कि अनुलोम संकर की जाति, अनुलोम संकर का वर्ण वही होता है जो उनकी माता का होता है। इसका उदाहरण देते हुए वे लिखते हैं कि जैसे चंद्रवंशीय देवमीढ़ के दो पत्नियां थीं, एक क्षत्रिया और एक वैश्या, यानी वैश्य जातीया। तो क्षत्रिय से हुए शूरसेन, क्षत्रिय कन्या से, क्षत्रिय जो उनकी पत्नी थी, शूरसेन, और शूरसेन के हुए जो है वसुदेव, और वहां भगवान श्री कृष्ण का प्रादुर्भाव हुआ। और जो दूसरी पत्नी थी उनकी, तो उनसे हुए जो देवमीढ़ की दूसरी पत्नी थी जो वैश्या थी, उनसे हुए पर्जन्य। तो पर्जन्य वैश्या से उत्पन्न हुए, इसलिए वो वैश्य ही कहलाए। और उनके पुत्र हुए नौ या पांच, अलग अलग वर्णन है, नंद, उपनंद, सन्नंद, नंदन इत्यादि। तो ये सब वैश्य कहलाए। तो वैश्य कर्म में प्रवृत्त हुए। तो नंद बाबा जो है, वैश्यों का कर्म है गोपालन, तो विशेष रूप से गोपालन में प्रयुक्त होने के कारण उनको गोप कहा गया। यद्यपि इनसे शूद्र गोप भिन्न है, लेकिन फिर भी उनको जो है गोप कहा जाता था, यद्यपि वे वैश्य ही हैं। तो देवमीढ़ की दो पृथक पृथक पत्नियों में अलग अलग पत्नी के वर्ण के आधार पर वो जातियां वर्ण संतान के अलग अलग हुए। तो इनमें वेदों का अधिकार था, क्योंकि वो वैश्य माने गए, वैश्यों का वेदों में अधिकार होता है। तो अनुलोम संकर की ये चर्चा शास्त्रों में है। परंतु प्रतिलोम संकर जो वो होते हैं जो वर जो है निम्न जाति का, कन्या उच्च जाति की, इनको प्रतिलोम संकर कहते हैं। वर्ग जैसे शूद्र है, कन्या ब्राह्मण की है, क्षत्रिय की है, वैश्य की है, तो वो उनसे होने वाले जो वो अनुलोम प्रतिलोम संकर कहे गए हैं, इनका वेदों में अधिकार नहीं है, उनको मुख्य रूप से वर्णसंकर ही कहा जाता है और वे उनके लिए अलग अलग कर्म है। फिर तो जो है शूद्र के द्वारा ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य में उत्पन्न अलग अलग जो पुत्र हैं वो अलग अलग कहलाएंगे। फिर वैश्य के द्वारा क्षत्रिय ब्राह्मणी में उत्पन्न जो क्षत्रिय ब्राह्मणी में उत्पन्न जो भी संतान होंगी वो उनके नाम नाम अलग होंगे। फिर इन संकरों के भी संकर हो जाते हैं। वो संकर जाति का फिर जो है किसी से अच्छे वर्ण वाले से किसी से करता है, शूद्रा से भी करता है फिर तो, क्योंकि वो वर्णसंकर हो गया। फिर शूद्रा से, क्षत्रिया से, ब्राह्मणी से, वैश्या से वो विवाह करके जो भी पुत्र उत्पन्न होते हैं तो वो प्रतिलोम संकर कहलाते हैं। उनके अलग अलग नाम हैं कि भाई ये जो है चांडाल कहलाएगा, ये जो है मागध कहलाएगा, ये सूत कहलाएगा, ये वैदेहक कहलाएगा, ये जो है गोपाल कहलाएगा, ये नापित कहला, अलग अलग जो है उनके विभाजन स्मृतियों में बतलाए गए हैं, ये आप वहां देख सकते हैं। ठीक है, मुख्य रूप से पारस स्मृति में भी है और भी स्मृतियों में इसकी चर्चा है। तो इनके कर्म क्या होंगे, अब ये बात आई। अनुलोम संकरों का तो वेदों में अधिकार है, जो जो उनके वर्ण माना जाएगा और उनका कार्य होगा। लेकिन एक बात और खास रूप से सुनिएगा कि कलयुग में अनुलोम संकर और प्रतिलोम संकर दोनों ही वर्ण संकर है, दोनों का ही वेद में अधिकार नहीं है। ये खास बात है कलयुग के लिए, क्योंकि ये नियम कि ब्राह्मण सभी वर्ण वाली कन्याओं के साथ विवाह कर सकता था, ये अन्य वर्ण अन्य युगों के लिए था। क्षत्रिय भी वैश्या और क्षत्रिया के साथ विवाह कर सकता था, शूद्रा के साथ करने को तो मना ही किया गया है, लेकिन ये भी नियम जो है अन्य युगों के लिए था, कलयुग में नहीं है, कलयुग में नहीं कर सकते ये बात। तो अब जैसे बात आई कि जो प्रतिलोम शंकर होते हैं उनका वही वर्णों क्या अधिकार है, तो उनको बतलाया गया था कि भाई आप ये करें, आप ये रथ वहन करें, आप ये जो है गोपालन करें, आप जो है चिकित्सक का कार्य करें, आप अमुक करें, आप अमुक करें, ये सब उनकी संज्ञा बतलाई गई और उनके कार्य भी बतलाए गए थे सेवा वाले। तो वो क्या है, अब जैसे इन्होंने पूछा है तो इसमें लिखा हुआ है इन्होंने कि हम जो है वैदे वैदेयक है ना, जो है, है वैदेह का नाम। तो इनका भी मनुस्मृति में इनकी जो है स्थिति बतलाई गई है कि ये लोग क्या करें। देखिए तो मनुस्मृति के दसवें अध्याय के और सैतालीसवें श्लोक में यहाँ वर्ण संकरों के धर्मों का वर्णन करते हुए आचार्य मनु कहते हैं कि सूतानाम अश्वसारथ्य मंबष्ठानाम चिकित्सनम वैदेहकानाम स्त्री कार्यम मागधानाम वणिक पथः। ये जो है इन्होंने बतलाया कि बोले सूतानाम अश्वसारथ्यम, सूत जाति जो कहलाएगी, जो सूत जो वर्णसंकर प्रतिलोम संकर जो सूत नाम से होंगे, उनके लिए जो है रथ वहन करने का कार्य करना है, उनको घोड़ों को हाँकने का कार्य करना है। और अम्बष्ठा नाम चिकित्सा नाम, और जो अम्बष्ठा बोले आचार्य कुल्लूक लिखते लिखते हैं कि अम्बष्ठा नाम रोग शांत्यादि चिकित्सा, अम्बष्ट लोग रोग शांति की चिकित्सा करें। और जो जो लिखा हुआ था वैदेह का नाम स्त्री कार्य, वैदेहकों के लिए स्त्री कार्य करना चाहिए। तो बोले स्त्री कार्य क्या है? तो इसमें जो मनवर्थ मुक्तावली जो टीका है आचार्य कुल्लूक भट्ट जी की, वो लिखते हैं कि वैदेह का नाम अंतःपुर रक्षणम, अंतःपुर की रक्षा। जैसे राजा आदि के यहाँ जो रनिवास होता था, रानियां रहती थी, तो वहां भी कुछ लोग रहते थे रक्षा करने के लिए, तो वो इन इस जाति वालों की नियुक्ति वहां की जाए अंतःपुर में स्त्रियों की रक्षा करने के लिए। मागधा नाम बणिक पथा, है ना। और मागध जो लोग होते हैं, मागध जाति जो वर्णसंकर एक जाति है, उनके लिए लिखा है मागधा नाम स्थल पथ वाणिज्या, ये जो है अपने मागध में व्यापार करें, जीविका के लिए कार्य करें, ये मागधों के लिए बतलाया गया था। तो इस तरीके से ये इनके लिए कार्य बतलाए गए हैं। तो ये अब अब आज की स्थिति देखिए कि आज क्या है कि आज ये जो है निवास नहीं है, कहाँ रक्षा करें, क्या कार्य करें। तो उनके लिए जैसे इन्होंने पूछा था कि हमारे कल्याणकारी मार्ग का, ये तो जीविका का साधन बतलाया गया कि ये काम करके वो लोग अपनी जीविका अर्जित कर सकते हैं। और ये जीविका ही उनका मुक्ति का साधन है। ये बात और खास समझिएगा कि जो वर्णसंकर लोग हैं, जो शूद्र लोग हैं, उनके लिए, ब्राह्मणों के लिए, क्षत्रियों के लिए, वैश्यों के लिए ध्यान दीजिएगा, जीविका के साधन अलग हैं और मोक्ष के साधन अलग हैं, कल्याणकारी मार्ग अलग है। लिखा हुआ है कि ब्राह्मण वेदों का अध्ययन करे, ये तो उसकी मुक्ति का साधन है, और अध्यापन कराए ये उसकी जीविका है। भगवान मनु ने ही कहा है, छह कार्य बतलाए, उसमें तीन जीविका के साधन है, तीन कल्याणकारी मार्ग है। इसी प्रकार पर वैश्य शूद्र, वैश्य और क्षत्रियों के भी हैं, लेकिन शूद्रों के लिए खास बात यह है कि वही उनका कार्य है, वही जीविका है और वही कल्याणकारी मार्ग है। तो ये जो बतलाए भगवान मनु ने कि अंतःपुर की रक्षा बस तन मन धन से अगर ये काम करते हैं, मतलब ईमानदारी से काम करते हैं, तो इसी से उनकी जो है मुक्ति भी निश्चित है। परंतु ये काम करते हुए भी कुछ धर्म ऐसे हैं जो कि सभी के लिए मान्य हैं, सभी को मानना चाहिए। जैसे भाई चोरी नहीं करना चाहिए, ये सभी को मानना चाहिए कि नहीं? हिंसा नहीं करे, मदिरा इत्यादि का पान, ये सब इत्यादि कुछ चीज ऐसी है कि ये जो मानव मात्र का धर्म है, यूं समझ लीजिएगा, वो मनु महाराज ने आगे बतलाया है। वही दसम दसवें अध्याय के और तिरसठवें श्लोक में, अहिंसा सत्यमस्तेयं शौचमिंद्रिय निग्रह एतम सामासिकम धर्मम चातुर्वर्ण्ये ब्रवीन मनु। ये कह रहे हैं अहिंसा यानी किसी भी जीव की हिंसा न करना, सबके ऊपर दया का भाव रखना, सत्य बोलना और शौचम पवित्रता करना, बाहर भीतर की पवित्रता रखना, और इंद्रिय निग्रह ब्रह्मचर्य इत्यादि का पालन करना, अपने नियमों इंद्रियों पर संयम रखना, ये सभी मनुष्य मात्र के लिए, मानव मात्र के लिए धर्म है। और देखिएगा, जैसे आप कल्याणकारी अपने चाहते हैं कि हमारा किस किस कार्य में जो है अधिकार है, तो ये तो सदाचार का पालन बतला ही दिया। इस तरीके से सदाचार का पालन करिएगा। मुख्य रूप से भगवान नाम जप करिएगा। नाम जप में सबका अधिकार है और परम कल्याणकारी है कलयुग में, खास रूप से इस शूद्रों के लिए और ये जो है मिश्र जातियों के लिए परम कल्याणकारी है, सभी के लिए कल्याणकारी है। तो उनको कोई और कार्य करना ही नहीं है, केवल यही करना, भगवान नाम जप करना। तो ना भगवान नाम जप करना है, गौ की सेवा करनी है, ब्राह्मण इत्यादि सज्जनों में जो आस्था रखनी है, और गंगा की सेवा करनी है, गंगा का सेवन करना है, गंगा स्नान करना है, तो ये और सनातन धर्म के प्रति आस्थावान रखना है, अपने अपने जो भी कुलाचार है उनका पालन करना है। तो ये कार्य मुख्य रूप से अगर करना चाहें तो पार्थिव लिंग का पूजन कर सकते हैं, मिट्टी के बना करके आप लोग तुलसी की सेवा कर सकते हैं, गऊ की सेवा कर सकते हैं। तो ये जो है रामचरितमानस का, हनुमान चालीसा का विधिवत पाठ कर सकते हैं। तो ये सब कार्य आपको करने हैं, इसी से कल्याण होगा और सबका कल्याण होगा इससे। तो इसमें कोई भी ऐसा मानने की जरूरत नहीं है कि भाई हम ऐसे हैं। देखिए, आपने बड़े निश्चलता पूर्वक अपना वर्ण बतलाते हुए कि हम जो है वर्णसंकर हैं, इसमें क्या है, वर्ण कोई हो गई बात, यद्यपि इससे बचना चाहिए, आगे ये सब काम संकर न हो, इससे ऐसा नहीं है, परंतु यदि कहीं कोई हो गया है या पूर्वजों से या कहीं से, तो अपनी बात अपनी जाति ये पहले से ही है, सूत मागध आदि वैदेहक आदि कोई आज से नहीं है, तो उसको कहने में कोई भी संकोच नहीं होना चाहिए और अपनी ही जाति में, अपने ही वर्ण में, अपने ही आश्रम में निष्ठावान रहना चाहिए। इसी में ये सब शास्त्रों की आज्ञा मानने में ही कल्याण है। और इससे विमुख अगर कोई जाता है, मनमाना आचरण करता है, या उस सब में अधिकार अनधिकार को न मान करके अनधिकार में भी अधिकार की चेष्टा करते हैं, तो फिर ये जो है विप्लव होगा और ये सब धर्म सांकर्य हो जाएगा और फिर वो जो है अदृष्ट उत्पन्न नहीं होगा, अर्थात वो पुण्य के भागी नहीं बनेंगे। इसलिए ये जो सामान्य धर्म जो है शास्त्रों में मानव मात्र के धर्म बतलाए गए हैं, इनका पालन करते हुए अपने कल्याणकारी मार्ग का जो है प्रकटीकरण करें, उसको प्रशस्त करें। यही शास्त्रों की और गुरुजनों की आज्ञा है। हर हर महादेव।